मेरे सभी दोस्तों का धाकड़ साइंस क्लासेज में स्वागत एवं अभिनंदन। आज मैं आपके लिए शानदार जबरदस्त प्रश्न लेकर आया हूं। मेरे सभी भाई बहन, मेरे सभी दोस्त, मेरे साथीगण, मेरे मित्र सभी जल्दी से जुड़ जाए मेरे से। आज हम कुछ स्पेशल करने वाले हैं। आज की जो मनोविज्ञान की टेस्ट सीरीज है, ये टेस्ट सीरीज नंबर 27 है, संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित है। और इन प्रश्नों को रट लेना, बार बार पूछे गए प्रश्न है। रटने का मतलब ये है कि गांठ बांध लेना, यहाँ पे गांठ बांध के इनको याद कर लेना। बहुत शानदार, बहुत ज़बरदस्त प्रश्न है ये। तो चलिए मैं पहला प्रश्न आपके लिए स्क्रीन पर पेश करता हूँ। साहब पहला प्रश्न क्या कहना चाहता है? पहला प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है, देखो पहला ही प्रश्न बहुत शानदार ज़बरदस्त, ऐसा प्रश्न आपने कहीं पे नहीं देखा होगा अभी तक। अभी तक आपने इतनी मनोविज्ञान पढ़ ली, कितनी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ली, कितने ही क्या कर लिए, कितने मॉडल पेपर सोल्व कर लिए, सब कुछ कर लिया आपने। एडी से चोटी तक का जोर लगा दिया, एडी से चोटी तक का जोर लगा दिया, लेकिन ऐसा प्रश्न आपने पूरी मनोविज्ञान में कहीं पर नहीं देखा होगा, क्योंकि ये प्रश्न है बहुत ज़बरदस्त, लाजवाब, न्यू प्रश्न है, बिल्कुल यूनिक क्वेश्चन है ये। चलिए इसका पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न का उत्तर दीजिए जल्दी से। प्रश्न क्या है देखो जल्दी से पढ़ते हैं इसको। प्रश्न नंबर एक ही कहना चाहता है, किंडरगार्टन पद्धति तथा मांटेसरी पद्धति बालकों की कौन सी क्रिया पर बल देती है? अगर किसी भी मेरे साथीगण ने ये प्रश्न पहले देखा हो तो मेरे को कमेंट करके बता दो कि हाँ कि गुरुजी हमने ये प्रश्न देखा है, क्योंकि बिल्कुल यूनिक नया प्रश्न आया है आपके सामने, नए प्रश्न से मुलाकात हो रही है आपकी। तो जल्दी से इसका कमेंट करके मुझे आंसर दीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर जाता है ये जाता है हमारे ऑप्शन नंबर एक को। ऑप्शन नंबर एक है, ये इसका सही आंसर होगा। ये किंडरगार्टन पद्धति क्या होती है साहब? तो किंडरगार्टन पद्धति जो है ना ये फ्रोबेल ने दी थी। ध्यान देना, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। ये किसने दी थी? तो ये दी थी हमारे फ्रोबेल साहब ने। क्या कहा था फ्रोबेल साहब ने? फ्रोबेल साहब ने साहब ये बात कही थी कि कोई भी बालक होता है उसको आप जितना स्वतंत्र रखोगे वो ज़्यादा सीखेगा। मतलब कि आप उसकी क्रिया में कोई हस्त हस्तक्षेप करते हो तो बालक धीरे सीखेगा, इसलिए इसको बोला हस्तक्षेप हस्तक्षेप रहित शिक्षा। मतलब कि जैसा बालक सीख रहा है ना उसको सीखने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाए। और इन्होंने फ्रोबेल ने फ्रोबेल ने क्या कहा था? देखो फ्रोबेल ने एक तुलना की थी कि जिस प्रकार माली होता है वो अपने बगीचे की देखरेख करता है, उसी प्रकार एक टीचर होता है जो अपने विद्यार्थियों की देखरेख करता है। तो ध्यान देना, ये माली की और बगीचे की तुलना विद्यार्थी और शिक्षक से किसने की थी? तो ये फ्रोबेल की थी। कैसे याद रखोगे? देखो बगीचे में क्या खिलते हैं? बगीचे में फूल खिलते हैं। बगीचे में फूल खिलते हैं तो फूल से क्या हो जाएगा? फ्रोबेल हो जाएगा। तो यहाँ तक समझ में आया होगा। दूसरी चीज़ आती है, देखो ये क्या आते हैं, मांटेसरी पद्धति। मांटेसरी पद्धति क्या है? तो इसका दूसरा नाम है साहचर्य विधि। साहचर्य विधि किसने दी थी? सर्वप्रथम तो साहचर्य विधि जो दी थी ना, मारिया मांटेसरी ने दी थी। ये मांटेसरी है, मांटेसरी ने दी थी, मांटेसरी है, इन्होंने दी थी। इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि बच्चे जो है ना खेल खेल में ज़्यादा सीखते हैं। डाल्टन विधि है, एक एक और विधि आती है डाल्टन विधि। डाल्टन विधि किसने दी थी? तो डाल्टन विधि दी कुमारी हेलेना पार्कहर्स्ट ने दी थी। ये बातें आपको याद रखनी है। दूसरे प्रश्न की ओर चलता हूँ साहब। दूसरा भी बिल्कुल ज़बरदस्त प्रश्न है, उसका उत्तर दो आप। देखो शानदार प्रश्न, दूसरा प्रश्न आपके सामने आने वाला है, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है।
क्या कहना चाहता है साहब प्रश्न, इसका उत्तर दिए आप सभी जने। देखो साहब, प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है कि आपको ये बताना है कि कोहलबर्ग ने कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत कब दिया था। आपने काफ़ी बार ये पढ़ा हुआ है कि नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने दिया था, लेकिन उन्होंने कब दिया था, अब आपसे प्रश्न ये पूछा गया, तो अब आप उत्तर ये दोगे कि ये सिद्धांत कब दिया गया था। तो जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए। बिल्कुल सही है, इसका करेक्ट आंसर जो जाता है ऑप्शन नंबर एक को जाता है। ये जो है कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया था और ये सिद्धांत देते हुए उन्होंने ये कहा कि नैतिक विकास की तीन तो अवस्थाएं होती हैं और छह इसकी क्या होते हैं, सोपान या चरण होते हैं। अब इन्होंने तीन अवस्था में पहली अवस्था बताई पूर्व परंपरागत या पूर्व परा, पूर्व रूढ़िवाद, या फिर उन्होंने बताई प्री कन्वेंशनल प्री कन्वेंशनल अवस्था। इस अवस्था का इन्होंने काल जो बताया था वो तीन वर्ष से लेकर नौ वर्ष तक बताया था। फिर उन्होंने दूसरी अवस्था बताई थी परंपरागत अवस्था, इसका काल इन्होंने नौ से लेकर पंद्रह वर्ष तक बताया था। फिर उन्होंने बताई थी तीसरी अवस्था जो है, तीसरी अवस्था आती है उत्तर परंपरागत या पश्चिम रूढ़िवाद या पोस्ट पोस्ट है पोस्ट कन्वेंशनल है, तो इसका काल उन्होंने पंद्रह वर्ष से जीवन पर्यंत बताया था। तो ये था साथियों नैतिक विकास का सिद्धांत जो कोहलबर्ग ने दिया था। अब मैं अगले प्रश्न की ओर चल रहा हूँ। देखो अगला प्रश्न आपके लिए पेश होने जा रहा है साहब, शानदार प्रश्न है। क्या कहना चाहता है प्रश्न को ध्यान से पढ़ना और उत्तर देना। भाषा की सापेक्षता, भाषा है भाषा की सापेक्षता प्राकल्पना किस किसने प्रतिपादित की थी? तो जल्दी से बताइए मुझे किसने की थी ये। ये जो करने वाला था हमारा, ये जाता है हमारे ऑप्शन नंबर तीन को। वहार्प जो है ना, वहार्प ने ये क्या किया था, इन्होंने भाषा की सापेक्षता परिकल्पना दी थी। ये थे। और अगले प्रश्न की ओर चल रहा हूँ मैं। ये इन जिन प्याजे को आप सब जने जानते होंगे इन्होंने क्या किया था, तो इन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। जुंग को आप जानते होंगे, इन्होंने व्यक्तित्व के बारे में बताया था। अब मैं चलता हूँ प्रश्न नंबर चार जो है। तो साहब अगला प्रश्न मैं आपके लिए पेश करता हूँ। देखो प्रश्न क्या करना चाहता है, बहुत शानदार प्रश्न है साहब, जबरदस्त प्रश्न है, इसका उत्तर देना। आप क्या कहना चाहता है प्रश्न, प्रश्न आपसे ये कहना चाहता है कि एक पुस्तक है, पुस्तक का नाम बता बता रहा है। देखो पुस्तक का नाम क्या है, पुस्तक का नाम जो है, पुस्तक का नाम ये है साहब कि ये लीजिए पुस्तक का नाम। पुस्तक है देखो क्या है, a biographical sketch of infant किसने लिखी थी। ये पुस्तक है, ये पुस्तक किसने लिखी थी इसके बारे में आपको बताना है। तो जल्दी से मुझे बताइए मेरे सभी भाई बहन, मेरे साथीगण, जल्दी से इसका उत्तर देंगे। इसका जो करेक्ट आंसर जाएगा ये ऑप्शन नंबर किसको जाएगा, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर दो को जाएगा। डार्विन साहब हैं, डार्विन साहब ने a biographical sketch of infant लिखी थी। अब मैं अगले प्रश्न की ओर गमन करता हूँ। देखो ना अगला अगला प्रश्न कैसा है, आप ये तो प्रश्न को देख कर ही बताओगे। साहब बहुत शानदार प्रश्न है, लाजवाब गजब का प्रश्न है। क्या कहना चाहता है देखो प्रश्न, प्रश्न कहना चाहता है पांचवा है प्रश्न क्या कहना है देखो, किससे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है।
मतलब आपको ये बताना है कि कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसे किशोर मनोविज्ञान के पिता के नाम से जाना जाता है, ये आपको बताना है। तो जल्दी से बताइए मेरे सभी साथीगण। बहुत अच्छा स्कोर आता है आपका, आप सब कमेंट करते हो, बहुत अच्छा लगता है कि आपकी तैयारी इतनी अच्छी है। लगभग सबके 90 से ऊपर परसेंट रहते हैं। बहुत मज़ा आता है मेरे को भी कि वास्तव में मेरे स्टूडेंट हैं, मेरे साथीगण हैं जो बहुत तन मन धन के साथ तैयारी कर रहे हैं और निश्चित तौर पे देखो मेहनत करें तो भगवान हमारा मेहनत का फल देगा ही सही। तो इसका करेक्ट आंसर दे दीजिए जल्दी से। बिल्कुल सही आंसर आ रहा है, बहुत से जनों का सही आंसर आ रहा है साहब, बिल्कुल आप सही बोल रहे हो। जो स्टैनली हॉल है, स्टैनली हॉल ने किशोर मनोविज्ञान को के पिता कहा जाता है। अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि साहब इन्होंने ऐसा क्या किया जो इनको हम किशोर मनोविज्ञान के पिता कहते हैं। तो देखो क्या किया इन्होंने, इन्होंने किया, ध्यान से सुनना। स्टैनली हॉल ने 1904 में, स्टैनली हॉल है, इन्होंने 1904 की बात कर रहा हूँ मैं, 1904 में एक सिद्धांत दिया था। उस सिद्धांत का नाम है अकस्मात परिवर्तन का सिद्धांत। क्या कहा था इन्होंने? अकस्मात परिवर्तन का सिद्धांत। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी एडोलसेंस। क्या लिखी थी इन्होंने? एडोलसेंस एक पुस्तक लिखी थी। ये लिख रहा हूँ मैं, देखो एडोलसेंस लिख रहा हूँ यहाँ पे, एडोलसेंस लिखा मैंने। एडोलसेंस नामक एक क्या लिखी थी इन्होंने? पुस्तक लिखी थी। अब इस पुस्तक में इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बाल किशोर किशोर बाल किशोरों के लिए क्या किया था, बाल किशोरों के आंदोलन चलाया था। अब इन्होंने आंदोलन चलाया तो आंदोलन में क्या किया इन्होंने, तो आंदोलन में इन्होंने ये कहा साहब अकस्मात परिवर्तन का मतलब ये होता है कि जैसे ही बालक 11-12 वर्ष की अवस्था में आता है, उसके बाद बालक बालिकाओं में अकस्मात परिवर्तन आ जाते हैं और वो किशोर किशोरी बन जाते हैं। ये बात इसने इस सिद्धांत में कही थी। लेकिन फिर हमारे थॉर्नडाइक साहब आते हैं, ये थॉर्नडाइक साहब आते हैं, इन्होंने कहा कि देखो साहब आप जो बोल रहे हो ना ये बिल्कुल गलत है, अकस्मात परिवर्तन नहीं होता है, ये परिवर्तन क्या धीरे धीरे होता है। तो ये बात किसने कही थी? थॉर्नडाइक ने कही थी। थॉर्नडाइक ने कौन सा सिद्धांत देकर कही थी? तो क्रमिक विकास का सिद्धांत देकर कही थी। साथ ही पूरी मनोविज्ञान में बता दूं ना आपको, तो ये थॉर्नडाइक एक ऐसा विद्वान है जिन्होंने बहुत सारे सिद्धांत दिए। मतलब आप पूरी मनोविज्ञान पढ़ोगे ना तो सबसे ज़्यादा सिद्धांत इन्हीं के होंगे। इन्होंने क्रमिक विकास विकास का सिद्धांत इन्होंने दिया था और इन्होंने कहा कि विकास जो होता है ना ये क्रम से होता है, ऐसा नहीं कि अकस्मात विकास नहीं होता है। अब मैं अगले प्रश्न की ओर चलना चाहता हूँ, इजाज़त दें, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। देखो साहब ये प्रश्न आ गया है। प्रश्न क्या कहना चाहता है, बहुत शानदार प्रश्न है। देखो जो मन, इसको उत्तर मन से देगा वो तो सही दे देगा, और जो दिमाग से, और कैसे दिमाग का मतलब होता है कि मतलब उत्पड़ांग उत्तर देने वाले बच्चे जो है ना इसका उत्तर गलत ही देंगे। बहुत शानदार प्रश्न है, सोच समझ के उत्तर देना। प्रश्न क्या है, कोई बच्चा किस अवस्था में पर्यावरण से प्रभावित होने लगता है? आप सोच रहे होंगे जब बच्चा पैदा होगा तभी तो प्रभावित होने लग जाएगा, लेकिन इसका सही आंसर क्या है साहब, जल्दी से उत्तर दीजिए। बहुत शानदार प्रश्न है, इसका करेक्ट आंसर होगा ना तो अभी देखो आपको झटका लगेगा, बहुत जोरदार झटका लगेगा आपको। झटका क्या लगेगा देखना। इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है बाल्यावस्था। आप सोच रहे होंगे कि ये क्या गुरुजी, हमने क्या पढ़ा और आप क्या बता रहे हो, ऐसा कैसे हो सकता है? तो ऐसा ऐसे हो सकता है। देखो ये क्या पूछना चाहता है, प्रभावित होता है। प्रभावित का मतलब क्या क्या होता है कि वो पर्यावरण से अंतःक्रिया करता है। अंतःक्रिया का मतलब क्या होता है कि वो पर्यावरण में घूमे, पर्यावरण को समझे, पर्यावरण को देखे, पर्यावरण के साथ क्रिया करे, इसे बोलते हैं हम अंतःक्रिया। तो अब बताओ आप शैशवावस्था में बालक ये काम नहीं करता है, पर्यावरण को नहीं समझता है वो, जबकि बाल्यावस्था में समझने लग जाता है। तो समझ में आया प्रश्न क्यों ये, इसका उत्तर ये क्यों होगा, समझ में आया होगा आपको। अब मैं अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ साहब। अगला प्रश्न आपके सामने पेश होने जा रहा है, बहुत शानदार प्रश्न है। क्या कहना चाहता है देखो प्रश्न, प्रश्न ये कहना चाहता है, सातवां प्रश्न है, शिक्षा के स्वरूप को परिभाषित किया जाता है। शिक्षा है, शिक्षा के स्वरूप को कैसे परिभाषित किया जाता है? ज्ञान अर्जन के रूप में, पुस्तकों से प्रा, प्रा, ज्ञान प्राप्ति के रूप में, अनुभवों के द्वारा होने वाले ज्ञान वृद्धि के रूप में, विद्यालय शिक्षा के पर्यायवाची शब्द के रूप में। बहुत जबरदस्त प्रश्न है, देखो गलत करने वाले बहुत सारे गलत करेंगे अभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर जाता है ये जाता है हमारे ऑप्शन नंबर तीन को। जो शिक्षा के स्वरूप को हम परिभाषित कर सकते हैं, अनुभव के द्वारा होने वाले ज्ञान वृद्धि के रूप में हम क्या कर सकते हैं, इसको परिभाषित कर सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अब मैं साहब अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ। अगला प्रश्न आपके लिए पेश होने जा रहा है। देखो शानदार प्रश्न है। प्रश्न ये हमारे जीन पियाजे और थॉर्नडाइक के विचार से लिया गया है। किस आयु काल में मानसिक विकास अपना उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है? तो साहब ये थॉर्नडाइक ने एक बात कही थी, थॉर्नडाइक ने एक बात बताई थी कि एक ऐसी अवधि बताई थी इन्होंने जिसमें बालक का विकास जो होता है ये एक निश्चित अवधि के बाद उच्चतम उच्चतम बिंदु पर पहुंच जाता है। तो जल्दी से बताइए मुझे इसका आंसर। इसका जो करेक्ट आंसर जाता है ऑप्शन नंबर दो को जाता है। थॉर्नडाइक ने एक बात कही थी कि बालक का जो विकास होता है, देखो जीन पियाजे ने तो बात कही थी पंद्रह वर्ष तक अधिकतम बुद्धि का विकास हो चुका होता है, लेकिन थॉर्नडाइक ने बात कही थी कि पंद्रह से बीस वर्ष तक बालक अपनी मानसिक विकास को उच्चतम सीमा तक पहुंच चुका होता है। अब मैं नब्बे प्रश्न की ओर चल रहा हूँ। आज का शानदार प्रश्न आ चुका है साहब, बहुत गजब का प्रश्न है। मान जाओगे आपकी यहाँ इसकी व्याख्या को सुन के तो साहब आपने मनोविज्ञान में बहुत आनंद आने लग जाएगा आपको। देखो मनो इसका उत्तर देना तो देखो पहला प्रश्न क्या कहना चाहता है, किशोरों में संवेग के नियंत्रण का सबसे अच्छा उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है? किशोर है, किशोरों में संवेग है, संवेग को नियंत्रण के लिए सबसे अच्छा उपाय क्या है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन होता है, देखो आप खुद उत्तर देना, मैं इनकी व्याख्या कर रहा हूँ और उत्तर आप खुद दोगे। ये युक्तिकरण क्या होता है? युक्तिकरण का मतलब साहब ये होता है कि ध्यान देना, युक्तिकरण को दूसरा नाम होता है औचित्य स्थापन। ध्यान से सुनना, युक्तिकरण है, युक्तिकरण का दूसरा नाम क्या होता है? औचित्य स्थापन। अब औचित्य स्थापन का मतलब क्या होता है? देखो जब भी व्यक्ति का मान सम्मान गिरने लगता है, व्यक्ति का मान सम्मान गिरने लगता है तो व्यक्ति क्या करता है, व्यक्ति जो कार्य उसके मान सम्मान को गिरा रहे हैं उसी में क्या करता है, खोट निकाल देता है।
जैसे उदाहरण के लिए लोमड़ी के खट्टे अंगूर। अब लोमड़ी क्या अंगूर खा नहीं सकती, तो लोमड़ी ने क्या बोला, अंगूर तो खट्टे हैं, तो लोमड़ी ने किया क्या, कार्य में ही खोट निकाल दी, तो इसे बोलते हैं हम युक्तिकरण। एक और उदाहरण दे दूं मैं इसको, जैसे कि कोई लड़का क्या करता है, लड़का लड़की देखने जाता है और उस लड़की को क्या कि लड़का पसंद नहीं आता और वो लड़की मना कर देती नहीं मेरे को इससे सगाई नहीं करनी है। अब उसके दोस्त पूछते घर पे आके उसको कि भाई क्या हुआ, सगाई फिक्स हो गई क्या? अरे वो बोलता है नहीं यार तेरी भाभी नौकरी करना चाहती है और मैं उससे क्या नौकरी नहीं करने दूंगा, इसलिए मैंने कैंसिल कर दिया। जबकि देखो मना किसने किया था, लड़के ने किया था। तो इसे बोलते हैं युक्तिकरण या औचित्यकरण। अब आप सोच रहे होंगे, ध्यान देना, अब दूसरा जो ऑप्शन आता है, दूसरा ऑप्शन आता है प्रक्षेपण। प्रक्षेपण का मतलब होता है अपनी गलती दूसरों पर सौंप देना, और ये जो प्रक्षेपण होता है ना किशोरावस्था में सर्वाधिक पाया जाता है। कैसे, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। जब नाच न जाने आंगन टेढ़ा मतलब नाचना तो हमें नहीं आता और हम बोल रहे हैं आंगन टेढ़ा है। कोई भी बालक फेल हो जाता है तो वो कहता है कि हमारे हमारे टीचर ने हमें अच्छा नहीं पढ़ाया या प्रश्न पत्र कठिन आ गया, तो इसे बोलते हैं हम क्या, प्रक्षेपण। शोधन का मतलब क्या होता है साहब? शोधन का मतलब होता है, इसका मतलब हम इसको बोलते हैं, देखो उद्दत्तीकरण भी बोलते हैं इसको। उद्दत्तीकरण का मतलब होता है समाज में कोई पुरानी चीज़ चली आ रही हो और हमें अब अच्छी नहीं लगती तो हम हमारे हिसाब से उसको बदलाव कर लेते हैं। जैसे कि समाज में पहले अंतरजातीय विवाह नहीं होते थे, लेकिन वर्तमान में हो रहे हैं। दमन का मतलब क्या होता है साहब, ऐसी इच्छा जिसको हम पूरी नहीं कर सकते। जैसे कि मान लो कि किसी की इच्छा है कि आज मैं एक एक किलो गुलाब जामुन खाऊंगा, लेकिन साहब उसको क्या है, शुगर है, अब वो खा नहीं सकता, तो क्या मन ही मन में उस इच्छा को दबा लेगा, इसे कहते हैं हम दमन। तो इसका करेक्ट आंसर आपको समझ में आ गया होगा। मैंने उत्तर में बोल दिया था कि जो ये किशोरों के किशोरों में संवेग के नियंत्रण का सबसे अच्छा उपाय होता है वो क्या होता है, प्रक्षेपण, अपनी गलती दूसरों पर थोप देना। तो साहब व्याख्या कैसी लगी? अगर व्याख्या अच्छी लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए हमें, हमारे मनोबल को बढ़ाइए साथ साथियों आप, कि मतलब आप जैसे सकारात्मक कमेंट करोगे हमारा मनो मनोबल बढ़ेगा, और मनोबल बढ़ेगा तो मैं आपके लिए बहुत ज़बरदस्त और शानदार और नए नए प्रश्न लेकर आऊँगा। तो जो भी विद्यार्थी को जैसा लग रहा है, देखो अगर गलत बात लग रही है तो गलत कमेंट करो, और अच्छी बात लग रही है तो अच्छे कमेंट करो। मैं ये नहीं कहता कि गलत बात को भी आप दबाकर अच्छे कमेंट करो, नहीं। अगर मेरी कोई गलती हो या फिर मैं किसी चीज़ में कहीं पे कमी रख रहा हूँ तो आप नेगेटिव कमेंट करो, और अगर मेरी उपलब्धि है या अच्छा ही है तो उसको पॉजिटिव कमेंट के रूप में बताओ। अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ साहब मैं। अगला प्रश्न दसवां प्रश्न आपके सामने पेश होने जा रहा है। बहुत शानदार लाजवाब प्रश्न है। प्रश्न क्या कहना चाहता है, देख, देखो साहब, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता, ये विशेषता किसकी होती है? देखो प्रश्न क्या कहना चाहता है, पहले तो ये कहना चाहता है कि साहब आप समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता होनी चाहिए। दूसरा कहना चाहता है आपसे कि वातावरण के दो, दोष और कमियों रिक्तियों के प्रति सजगता, ये विशेषता होती है किसकी होती है? तो ये होती है सृजनशील बालकों की होती है। देखो प्रतिभाशाली बालक क्या करते हैं, प्रतिभाशाली बालक किताबों को पढ़ के अच्छे नंबर ला सकते हैं, उनमें सृजनशीलता का गुण हो ये आवश्यक नहीं है। देखो होता भी है लेकिन हो हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सृजनशील बालकों की।
प्रश्न साहब जबरदस्त प्रश्न आ रहा है, ग्यारहवां प्रश्न है, बहुत शानदार प्रश्न है, इसकी व्याख्या सुनना और कमेंट करके बताना कि व्याख्या आपको कैसी लगती है। तो प्रश्न क्या कहना चाहता है, देखो प्रश्न ये कहना चाहता है आर टेट। आर टेट का मतलब क्या होता है, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, आर टेट का जो मतलब होता है वो ये होता है, आर टेट की पूरी फॉर्म होती है, फुल फॉर्म जो होती है ये होती है शिक्षा का अधिकार, यानी right to education. Right to education में क्या कहना चाहता है कि एक्ट 2009 में आया था के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों को प्रति सप्ताह कुल कितने घंटे की योजना बनाकर कार्य करना पड़ता है। आप सोच रहे होंगे साहब ये प्रश्न हमने आपने पहले भी लिया था, बिल्कुल मैंने पहले लिया था, लेकिन आपकी मेमोरी कितनी शार्प है, कितनी तीव्र है, ये टेस्ट करने के लिए प्रश्न मैंने वापस लेकर आया हूँ स्क्रीन पर, ताकि मेरे पिछली टेस्ट सीरीज जो है किस किसने देख ली, किस किसने नहीं देखी, इसका मैं विभेद कर सकूँ। अच्छे मूल्यांकन की यही विशेषता होती है, विभेदकारिता। तो देखो इसका करेक्ट आंसर होता है पैंतालीस घंटे। तो ध्यान देना मैं इसकी व्याख्या करता हूँ। एक जो देखो प्राथमिक स्तर, प्राथमिक स्तर का मतलब होता है पहली से आठवीं तक का जो स्कूल होता है ना, उसमें तो कुल पूरे साल में 200 तो दिन काम करना होता है, 200 दिन काम करना होता है, और कुल क्या कुल 800 क्लास लगाने होते हैं। और जो उच्च प्राथमिक विद्यालय होता है ना, उसमें क्या होता है थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, यहाँ पे 20 दिन इसमें जुड़ जाएंगे, 220 दिन तो उसमें होते हैं, और यहाँ पे हज़ार क्लास हो जाएंगी। क्लासों की संख्या कितनी रहेगी, क्ला-, कालांशों की संख्या जो रहेगी ये रहेगी हमारे हज़ार। और एक शिक्षक को प्रति सप्ताह कितने 45 घंटे काम करना, यानी कि शिक्षण एवं तैयारी करनी होती है उसे। साहब मैं अगले प्रश्न की ओर चलता हूँ। अगला प्रश्न आपके सामने आज का लास्ट प्रश्न है, बारहवां प्रश्न है, शानदार है। इसे लिया गया है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू नहीं होता है। निःशक्त बच्चे पर 6 से 14 वर्ष पर बच्चों की नियमित उपस्थिति पर और 14 से 18 वर्ष की आयु के लिए। तो इसका तो सभी मेरे भाई बहन उत्तर दे देंगे, पूरी उम्मीद है, आशा है आपसे कि आप उत्तर दे देंगे इसका। तो इसका करेक्ट आंसर जाता है साहब ऑप्शन नंबर ये, 14 से 18 वर्ष के लिए लागू नहीं होता है। ये पहला ऑप्शन सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, लेकिन ये लागू नहीं होता है। तो ये थे साहब आज के 12 प्रश्न कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताओगे, और यदि प्रश्न अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने मित्रों के साथ शेयर करेंगे। और ध्यान देना, और विशेष बात क्या है साथियों, सभी जने यदि आपको ईमानदारी से लग रहा है कि हाँ वास्तव में प्रश्न बहुत अच्छे लेवल के हैं, तो आप वास्तव में देखो कमेंट, सकारात्मक कमेंट करें, पॉजिटिव टिप्पणियाँ करें, तो आप कमेंट अवश्य करोगे और कितने प्रश्न सही हो रहे हैं ये मेरे को ज़रूर बताओगे। और एक बालक भी यदि एक मेरा विद्यार्थी भी है ना, जो एक विद्यार्थी 10 जने के पास में शेयर करता है तो भी पर्याप्त है ये। तो समय निकाल के प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वंदे मातरम, जय सिया राम।